तो ये है ज़ेब्रोनिक्स का नया mechanical keyboard नाइट्रो प्रो, और ये जो वेरिएंट है ना इस समय सिर्फ ओटेमो के रेड स्विचेस के साथ में ही अवेलेबल है। स्वागत है BR Tech Films में। अब यहाँ पे जो है ना ये 98 कीज के साथ में एक फुल साइज लेआउट के साथ में आता है। बॉक्स के बैक साइड में आपको की स्पेक्स जो है सारी मेंशन मिल जाएगी। अब इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, पहले नजर डालते हैं बॉक्स कंटेंट के ऊपर। तो keyboard को सबसे पहले यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। keyboard के ऊपर आपको एक प्लास्टिक का कवर मिल जाएगा और यहाँ पे एक्सेसरीज में आपको तीन चीजें मिलती हैं, एक की पुलर, एक यूजर गाइड और एक Type C वाली केबल। अब ये जो केबल है ना Gold-plated है और 1.8 meters की केबल है, तो अच्छी बात है ना, सेटअप पे आपको दिक्कत नहीं होगी, केबल की लेंथ अच्छी खासी है। तो यहाँ पे वायर्ड कनेक्टिविटी आपको मिलती है Type C वाली, और यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो है ना वायर को एडजस्ट कर सकते हैं लेफ्ट में या फिर राइट में, जैसा भी आपका सेटअप है। तो लेंथ भी अच्छी है वायर की, ऊपर से यहाँ पे ना केबल मैनेजमेंट में आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होने वाली, केबल काफी ऑर्गेनाइज जो है तरीके से आप यहाँ पे लगा सकते हैं। बैक साइड में ना जो स्टैंड दे रखा है ना ये काफी मस्त है। एक स्टैंड तो इसका ये सिंपल वाला हो गया और इसी के अंदर एक छोटा सा स्टैंड और दे रखा है, तो यानी कि इसमें ड्यूअल स्टैंड दे रखा है। अपने हिसाब से, अपने कंफर्ट के हिसाब से आप इसकी हाइट को जो है ना एडजस्ट कर सकते हैं। मुझे पर्सनली ये वाला फीचर इसमें काफी अच्छा लगा। बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो ये जो पूरा keyboard है प्लास्टिक बिल्ड के साथ में आता है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। अब इस keyboard के अंदर में आपको 98 कीज मिल जाती हैं और अच्छी बात यह ना, मैं जो mechanical keyboard पहले यूज करता था उसमें जो है न्यूमेरिक कीपैड नहीं था, लेकिन इसमें दे रखा है और डे टू डे लाइफ में मेरे तो काफी काम आता है न्यूमेरिक कीपैड। आगे की तरफ में नीचे की तरफ आपको ज़ेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग मिल जाएगी एक तरफ, और दूसरी तरफ यहाँ पे लिखा हुआ है नाइट्रो प्रो। अब इससे पहले आगे बढ़े तो मैं आपको बताता हूं, क्योंकि मैं खुद एक mechanical keyboard का यूजर हूं और पहले मैं ये वाला mechanical keyboard यूज करता था जो कि मेटल बिल्ड के साथ में आता है, बट इसमें मिसिंग ये था कि इसमें न्यूमेरिक कीपैड नहीं था। और ये जो मेरा पुराना वाला keyboard है ना, इसमें गेटरॉन के रेड switches लगे हुए हैं। इस keyboard को मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, बट इसमें सिर्फ वही चीज़ मिसिंग थी कि इसमें न्यूमेरिक कीपैड नहीं था, जो कहीं ना कहीं मुझे दिक्कत दे रहा था। अब फिलहाल में मेरे पास में ज़ेब्रोनिक्स का जो keyboard आया है नया वाला नाइट्रो प्रो, इसकी टेस्टिंग करते हैं, इसको देखते हैं कैसा परफॉर्म करता है। तो अब इस keyboard को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। इस keyboard की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि यार इसकी साउंड जो है ना उतनी ज़्यादा लाउड नहीं है और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलता है। और keyboard कॉम्पैक्ट साइज में ज़रूर आता है, लेकिन यहाँ पे ना की प्लेसमेंट काफ़ी अच्छी है, तो मुझे किसी तरह का डिस्कम्फर्ट फील नहीं हुआ। हाँ, शुरू के एक दो दिन में थोड़ा सा मुझे अजीब सा लगा था क्योंकि मैंने स्विच किया था एक दूसरे keyboard से, बट यहाँ पे मैं यूज टू हो गया था। की तो मैंने पुल कर ली थी, इसकी की पुलर साथ में दे रखा है। स्विच पुल करने के लिए मैंने अपना पुराना वाला पुलर यूज़ किया था। एक बार इसकी साउंड सुनाता हूँ। भाई typing एक्सपीरियंस इस पे काफी अच्छा है। 98 कीज इस keyboard के अंदर है, साथ ही में इसमें 11 आपको जो है multi-media की कीज मिल जाएंगी। पोलिंग रेट की बात करूं तो आपको 1000 हर्ट्ज का पोलिंग रेट मिल जाएगा, तो डिले लेस Gaming आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। साथ ही में इसमें इंडिकेटर लाइट्स जो है आपको यहाँ पे 4 दे रखी है, न्यूमेरिक लॉक के लिए हो गया, कैप्स लॉक के लिए हो गया, साथ ही में इसमें ऑल की लॉक का फीचर भी है और विंडोज लॉक का फीचर भी इसमें आपको मिल जाता है।
आरजीबी को अगर आपको ऑन या ऑफ करना है तो फंक्शन और होम का बटन साथ में दबा सकते हैं। इसके अलावा आपको फाइव मोड्स मिल जाएंगे इसके ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के लिए और फाइव मोड्स मिल जाएंगे इसके एलईडी की स्पीड को चेंज करने के लिए। बाकी फंक्शन और इंसर्ट का बटन अगर आप दबाएंगे तो यहाँ पे आपको 19 LED modes देखने को मिल जाते हैं। मैं कुछ मोड्स आपको यहाँ पे चला के दिखा देता हूँ। उन क्लिप्स को मैं फास्ट फॉरवर्ड नहीं करूंगा क्योंकि फिर आपको आरजीबी के मोड्स का मजा नहीं मिल पाएगा। तो कुछ इस तरह से इसके आरजीबी के अलग अलग मोड्स हैं। पर्सनली ना मुझे ये आरजीबी के मोड्स काफ़ी अच्छे लगे और इसमें आपको ये ऑप्शन भी मिलता है कि आप इसके आरजीबी को ऑफ कर सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही में इसका एक सॉफ्टवेयर भी आता है जिसके बारे में मैं बस अभी आगे बात करूंगा। फिलहाल में ये कुछ मोड्स हैं जो काफ़ी कूल से यहाँ पे नजर आते हैं, तो आपके सेटअप पे डेफिनेटली एक अच्छी सी लुक तो आपको मिलने वाली है। अब इस keyboard को ना एक हफ्ते से मैं यूज़ कर रहा हूँ, डेफिनेटली ये डे टू डे लाइफ में भी काफ़ी अच्छा keyboard हो सकता है। आप Gaming के लिए तो इसको डेफिनेटली यूज़ कर ही सकते हैं। जैसे कि मैं इसको अभी फ़िलहाल में ज़्यादा Gaming मैंने इस पर नहीं करी है। मैं डेली जितना भी मेरा वर्क रहता है, मेरा टाइपिंग वर्क रहता है, उस हिसाब से मैंने इसे बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। और यहाँ पर न्यूमेरिक कीपैड जो है वो एक एडेड पॉइंट है जो मेरे पिछले mechanical keyboard में मिसिंग था। तो भाई मेरे को तो इसमें काफ़ी मज़ा आया। टाइपिंग एक्सपीरियंस इसमें काफ़ी स्मूथ है, कीज़ का लेआउट मुझे इसमें काफ़ी सही लगा। इसका एक सॉफ्टवेयर आता है जो आप ज़ेब्रोनिक्स की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर में आपको कस्टमाइजेशन मिल जाएगी, काफ़ी सारी मैक्रोस के ऑप्शन मिल जाएगा वहाँ पे आपको, साथ ही में इंडिविजुअल की कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो अगर आपको कस्टमाइज करना है keyboard को तो फिर आप इसका सॉफ्टवेयर जो है ज़ेब्रोनिक्स की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें Outemu के रेड switches लगे हुए हैं जिसको आप चेरी एमएक्स का सस्ता ऑल्टरनेटिव कह सकते हैं। और ये वाले स्विचेस ना इजीली अमेजोन पे भी अवेलेबल मिल जाते हैं। तो फ्यूचर में अगर आपको स्विचेस चेंज करने हो ना तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो। इसमें पिन वाले Outemu के रेड switches लगे हुए हैं। मेरा एक्सपीरियंस इस keyboard के साथ में काफ़ी सही रहा है और इस keyboard को अभी जो है मैं लगातार यूज़ करने वाला हूँ। इसका प्राइस इस समय अमेजोन पे चल रहा है ढाई हज़ार रुपये और ढाई हज़ार रुपये के हिसाब से मुझे लगता है एक फुल साइज लेआउट वाला keyboard मैकेनिकल में एक अच्छी चॉइस ही हो सकती है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। और जैसा मैंने बोला, इस keyboard को अभी मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूं, तो कोई सवाल है तो आप मुझसे पूछिए, मैं अपना एक्सपीरियंस के हिसाब से उसका जवाब भी आपको जल्द दूंगा। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में कुछ और नए गैजेट्स के साथ में।